First Bite की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना ज्वेलर्स आबुलेन मेरत नमस्कार मैं हूँ रवी शर्मा और आप देखें First Bite.tv आखिरकार 4000 करण रुपे से जादे के बाइक बोट घोटाले में SIT वे आर्थी कपार शाखा ने तीन और घोटाले बाजों को ग्रबतार कर लिया इन महा घोटाले बाजों में संजेब भाटी का भाई सचिन भाटी लोगों को तेजी से फांसनी की कला में महीर पाते हुए डारेक्टर बनाया गया करण पाल वे पवन भाटी सामिल हैं इन में सचिन भाटी वे करण भाटी वे करण पाल पर 50-50 सजार रुपे का इनाम खोशित था ये तीनों ही कुख्यात पिछले डेर साल से बाहर रहकर कारगार में बंद मुख्य अभियुक्त संजेब भाटी को मदद पहुचा रहे थे साथ ही संजे के कामकाज को देख रहे थे करण पाल की भूमी का डारेक्टर के साथ ही मुख्य कोशाद्यक्स की भी थी इन तीनों की गरत्तारी से बाइक बोट में पैसा लगाने वाले निवेशकों को जरोरत रहत मिली है लेकिन एक बड़ा सवाल यह भी उनके सामने खड़ा है कि उनकी गाड़े खोन पसेनी के कमाई आखिरोंने कम मिलेगी इस महाग घुटाले में अभी भी तमाम बड़े मगरमच बाहर खुली हवा में नहीं सिर्फ सांस ले रहे हैं बलकि दूसरे के पैसों पर खुले आम एशवर आम की जिंद्गी जीते हुए सम्मंदित मुकदमों की पैरवी में लगे हैं बाइक बोट घुटाले को फर्स्ट बाइट टीवी ने शुरुआती दिनों से ही बेहत शिद्दत से उठाया है इसे लेकर पिछले डेड़ साल से बाइक बोट के दादरी मुखेले पर दिन रात धरना परदर्शन भी चल रहा है धरने का नितुत कर रहे हैं मुन्ना बालियान की दाड़ी लंबी हो चली है लेकिन उनका धरना दिन राज जारी है मुन्ना आदी का साफ कहना है कि यह लड़ाई निवेशकों का पैसा वापस मिलने तक जारी रहेगी मुन्ना बालियन जैसे आंदोलन कारियों को फॉस्ट बाइट सेल्यूट करता है सचिन भाटी निवासी रामिश्वर पार्क लोनी गाजियाबाद ग्रवित इनोवेटी प्रमोटर्स लिमिटिड में डायेक्टर है वह संजे का सगे भाई है सचिन भाटी पुत्र रतन सिंग भाटी निवासी रामिश्वर पार्क जिला गाजियाबाद भी कंपनी में डायेक्टर पत पर कारे रत है संजे भाटी के बाद वह सबसे जादे प्रभाव सली रहा है करणपाल निवासी F83 गंगा सागर मवानारोड मेरट शामिल है करणपार कपलों की सूट लेंद सस्ते दामों पर बेशता चला रहा था लोगों से इस दोरान अच्छा संपर्क बन गया लोगों बहुत तेजी से अपनी बातों में फसा लेने की कला को देखते हुए ही संजे भाटी ने करणपाल को डायक्टर के साथ ही खजानची भी बना दिया था दो लाख रुपे प्रती महा, फॉर्चुनर वे फुल एशो अराम उसे कंपनी ने दे रखा था इस बारे में अपर पुलिस अधिक्षक आर्तिक अपराज शाखा डॉक्टर राम शुरेश यादों ने फस्ट बाइट को यह जन करी दी यह हम लोग एक विवेशना कर रहे हैं जो कि बाइक बोर्ट से संबंदित है ठाना दादरी जनतर गोतम बुद नगर में मुकद्मे पंजी कृत हुए हैं इसमें कुल 27 मुकद्मे पंजी कृत हुए हैं जिसकी विवेशना हमारी 5 इंस्ट्रक्टरों की एक टीम दोरा की जा जास जार का इनाम है और तीसरा एक पाउन भाटी है उसके खिलाब कोड के दोरा वारंट है ये तीनों बहुत मुक्य अभ्यूक्त हैं इस पूरे मामले के करनपाल जो है वो बाइक गोड़ वाले जो प्रकरण में जो हम लोग जिसकी जांच कर रहे हैं उसमें मुक्य खजा प्रकरण का मुक्य खजा भाटी उसका सगाभाई है इसका भी इस पूरे प्रकरण में काफी बड़ी भूमिका है ये पूरा प्रकरण जो लगभख साड़े तीन हजार करोड का है जिसमें ये इस आज की गरफतारी को मिला करके हम लोग ने 14 लोगों को गरफतार करके जेल जा है इसमें अब तक कितना इन से बरामद्गी की वेज़े कितनी रगम रिगरवर्ड पोची पी बरामद्गी के लिए हम लोग अभी फिलहल बिवेजनात्मक कारवाई कर रहे हैं और जो बरामद्गी है वो बैंकों के थूरू इन्होंने पैसे गलने देन किया है उसकी ल अब तक कुल 14 लोग गरवतार होके जाल चुके हैं और अभी लगभग 10 लोग ऐसे हैं जो हमारे रडार पे हैं जिनके लिए हम लोग विवेजनात्मक कारवाई कर रहे हैं और जल्दी हम लोग उनको भी गरवतार करने के सती में आएंगे सुत्रों से यह भी पता चला है कि संजय भाटी ने लोगों की आँख में धूल जोकर लोगों का जो पैसा लूटा है उसे उसने विदेशों में निवेश कर रखा है पेटल कंपनी वे इंडिपेंडेंट कंपनी भी उसने इसी पैसे से खरी दिये पेंटल वे या कसा जा रहा है बता दे कि मास्टर मांइंड बी एंतिवारी भूदेव ललित दिप्ती बहल जैसे महा गोटाले बाज अभी भी पुलिस की पकड़ से बहुत दोर है इस खबर में आज इतना ही आप देखते रहें फास्टबाइट.टीवी नमस्कार